Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, ये टूर्नामेंट का पार्ट थर्ड वीडियो है। इसमें मैं लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट के बारे में बता रही हूँ। उसके सभी दो प्रकार, सिंगल लीग, डबल लीग और फिक्सर डालने की विधियां, साइकिल टेबुलर स्टेयर एंड अंक देने की विधियां, British, Canadian and American system के बारे में फुल डिटेल में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले आप दो पार्ट में मैंने पार्ट वन में टूर्नामेंट के सही प्रकारों और उनसे रिलेटेड कुछ बेसिक जानकारी दिया है जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। एंड पार्ट टू में नॉकआउट टूर्नामेंट के फिक्सर बनाने की विधियां, सभी प्रकारों और सभी सूत्रों को उसमें ऐड किया है जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। और ये थर्ड पार्ट है जिसमें लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट के बारे में बता रही हूँ दोस्तों। एंड चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचता रहे। तो चलिए जानते हैं लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट क्या है। दोस्तों, लीग या लीग टूर्नामेंट को राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहते हैं। किस चीज को क्या कहा जाता है और किस उपनाम से जाना जाता है, इसको आपको याद रखना बहुत आवश्यक है। लीग टूर्नामेंट या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट दोनों कहेगा, कंफ्यूज मत होइएगा। दोस्तों दोस्तों लीग टूर्नामेंट को सर्बिया भाषा में बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है। इसकी खोज जॉनी बर्गर, जो सर्बिया के शतरंज खिलाड़ी थे, ने किया है। लीग टूर्नामेंट में दोस्तों प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का अवसर मिलता है। जबकि मैंने नॉकआउट में क्या बताया था कि एक बार जो टीम मैच हार जाती है वो प्रतियोगिता से बाहर हो जाती है, जिससे उन लोगों को फिर ज्यादा अवसर नहीं मिल पाता है। अच्छी टीमें जल्दी से बाहर हो सकती हैं, कुछ भी चांस हो सकता है। बट लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट में क्या होता है कि प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का फुल अवसर मिलता है और नॉकआउट के दोषों को दूर करने के लिए लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट बनाया गया। सभी टीमों को अपना कौशल दिखाने का भरपूर अवसर मिलता है। मैचों की संख्या अधिक होती है, जिससे समय और धन अधिक खर्च होता है, ये आप होता है। एंड दोस्तों, इसमें एक क्वाड शब्द का प्रयोग किया जाता है। क्वाड यानी चार खिलाड़ियों व टीमों के मध्य लीग टूर्नामेंट को क्वाड कहा जाता है। ठीक है, चार खिलाड़ियों और टीमों के मध्य लीग टूर्नामेंट को क्या बोला जाता है? क्वाड कहा जाता है। लीग टूर्नामेंट दो प्रकार का होता है, single league and double league. Single league में प्रत्येक टीम टूर्नामेंट को में मौजूद प्रत्येक टीम के साथ एक बार खेलता है, मतलब प्रत्येक टीम टूर्नामेंट में जितने लोग मौजूद हैं उन सबके साथ एक बार खेलेगा। एंड डबल लीग में प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों से दो दो बार खेलने मैच खेलनी पड़ेगी।
सिंगल लीग में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है? N N minus one upon two, सम विषम दोनों संख्याओं के लिए। जबकि डबल लीग में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है? एन एन माइनस वन, यानी अपान टू जो है वही हट जाएगा और सबसे सम विषम दोनों के लिए एन एन माइनस वन मैचों की संख्या ज्ञात करने के लिए डबल लीग में। यदि दोस्तों सिंगल लीग में मान लीजिए यदि लीग टूर्नामेंट में सिंगल लीग में आठ टीमें भाग ले रही हैं तो कुल मैचों की संख्या कितनी होंगी, तो कुल कितने मैच खेले जाएंगे, तो आठ टीम है तो एन एन माइनस वन आपका सिंगल लीग का सूत्र होता है N N minus one upon two, तो आठ आठ माइनस वन अपान टू यानी आठ में से एक घटाएंगे कितना बचेगा सात, यानी आठ सत्ते छप्पन अपान टू बराबर अट्ठाईस, यानी कि आठ टीमें भाग ले रही हैं तो सिंगल लीग में कितने मैच खेले जाएंगे, अट्ठाईस मैच। वहीं डबल लीग की बात करें तो डबल लीग का सूत्र क्या होता है, एन एन माइनस वन, आठ आठ माइनस वन यानी आठ में से एक घटाएंगे सात, आठ गुणे सात यानी सात आठ छप्पन, यानी छप्पन मैच खेले जाएंगे डबल लीग के हिसाब से। एंड दोस्तों और सभी नियम सिंगल लीग जैसा ही होता है, बस टीमों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र अलग होता है। एंड अब बात करेंगे कि सिंगल लीग में राउंड की संख्या ज्ञात करने का सूत्र। राउंड की संख्या ज्ञात करने का सूत्र, यदि टीमों की संख्या सम हो तो राउंड की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है एन माइनस वन। अगर टीमों की संख्या विषम हो तो सूत्र होता है एन, यानी कि जितने टीमों की संख्या होंगी विषम होने पर उतने ही राउंड होंगे, जबकि सम होने पर एक कम होंगे यानी एन माइनस वन हो जाएगा। बाई की संख्या ज्ञात करना, टीमों को सम संख्या हो तो कोई बाई नहीं दी जाएगी, ठीक है, सम संख्या होने पर कोई बाई नहीं दी जाएगी। अब विषम होने पर बाई की संख्या एन, यानी सभी टीमों को क्रमवार बाई दिया जाता है, विषम होने पर सभी को बाई दिया जाता है। ये तो था सिंगल लीग और डबल लीग के बारे में। दोस्तों अब बात करेंगे फिक्सर बनाने की विधियां। लीग टूर्नामेंट में फिक्सर बनाने की कितनी विधियां होती हैं? Cycle, tabular, staircase method, तीन विधियां होती हैं। और दोस्तों इन सब में वही सूत्र प्रयोग होता है जो सिंगल और डबल लीग के बारे में मैंने अभी बताया। तो सबसे पहले बात करेंगे Cyclic method की, यानी चक्रीय विधि जिसे कहते हैं। मान लीजिए दोस्तों छह टीमों के लिए चक्रीय विधि यानी Cyclic method का प्रयोग करके लीग टूर्नामेंट का फिक्सर कैसे बनाएंगे। सबसे पहले देखेंगे कि छह क्या है, सम संख्या है, तो सम संख्या के लिए सूत्रों का क्या प्रयोग होगा। तो जैसे कि मैचों की संख्या ज्ञात करने का सम हो चाहे विषम हो, सबके लिए एक ही होता है। सबसे पहले हम टीमों की संख्या अगर सम है तो मैचों की संख्या हम ज्ञात करेंगे। तो मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? N N minus one upon two. तो क्या हो जाएगा? छः छः माइनस वन अपान टू, यानी छः में से एक घटा देंगे बचेगा पाँच, यानी छः गुणे पाँच अपान टू, यानी छः पंचे तीस अपान टू बराबर कितना हो जाएगा? काटेंगे तो पंद्रह, यानी कि कुल पंद्रह मैच खेले जाएंगे जब छह टीमें हैं तो। अब बात करेंगे राउंड की संख्या। तो छह टीमें हैं तो कितने राउंड होंगे दोस्तों बताइए? सम संख्या है तो सूत्र का क्या प्रयोग होगा राउंड के लिए? एन माइनस वन, विषम होता तो सीधे एन होता, तो सूत्र का प्रयोग होगा एन माइनस वन, यानी छह माइनस वन यानी पांच राउंड होंगे। उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, और इसमें जो सम संख्या है तो बाई एक भी नहीं दिया जाएगा, अगर विषम रहेगा तो सबको बाई क्रमवार दिया जाएगा, तो सम संख्या है तो एक भी बाई नहीं दिया जाएगा, ये सब विशेष ध्यान में रखिएगा। अब क्या करेंगे, टीमों को ब्लॉकों में क्रमानुसार बांट देते हैं, रख देते हैं घड़ी की विपरीत दिशा में। ये ध्यान रखिएगा, एंटी क्लॉकवाइज रखा जाता है, घड़ी की विपरीत दिशा में घूमते हैं वो सब, रोटेट होता है। पहले क्रम की टीम को एक ही जगह पर रखा जाता है, ठीक है। पहले क्रम की टीम को एक ही जगह पर रखकर घड़ी की विपरीत दिशा में प्रत्येक राउंड के लिए एक एक ब्लॉक क्रमशः चक्र में घुमाया जाता है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। जैसे कि पहले राउंड में एक छह से खेलेगा, दो पांच से खेलेगा, तीन चार से खेलेगा, फिर हर राउंड में एक टीम को एक ही जगह पर रखा गया है। फिर दूसरे राउंड में एक पांच से खेलेगा, छह चार से खेलेगा, दो तीन से खेलेगा, इसी तरह खेलते जाएंगे। अब हम बात करेंगे विषम संख्या होने पर। मान लीजिए टीमों की संख्या पांच है तो साइकिल विधि से लीग टूर्नामेंट का फिक्सर कैसे बनाएंगे? तो पांच विषम संख्या है, सबसे पहले मैचों की संख्या ज्ञात करेंगे, N N minus one upon two यानी पाँच पाँच माइनस वन अपान टू यानी पाँच गुणे चार अपान टू यानी बीस गुणे दो यानी दस दूना बीस, दस मैचें खेले जाएंगी जब मैचों की संख्या पांच है तो। अब राउंड की संख्या ज्ञात करेंगे। राउंड की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है? जब विषम संख्या हो तो एन यानी कि जितना संख्या होगा टीमों की उतना ही राउंड होगा। तो टीमों की संख्या पांच है तो राउंड भी पांच होगा। बाई दोस्तों, बाई सभी को बाई दिया जाएगा। बाई ज्ञात करने का विषम संख्या के लिए सूत्र क्या होता है? एन। जबकि सम होता तो कोई बाई नहीं दिया जाता, तो यहाँ सभी को क्रमवार बाई दिया जाएगा। और टीमों को चक्र में रखने के लिए ब्लॉकों का प्रयोग पूर्व की स्थिति में किया जाता है, जैसे कि सम संख्या में किया गया। प्रत्येक राउंड में एक टीम को क्रमवार ब्लॉक से बाहर रखा जाएगा जिन्हें बाई दिया गया है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। सभी को क्रमवार बाई दिया गया है। फिर एक टूर्नामेंट कराया गया है। इस प्रकार ये था साइकिल मेथड। अब बात करते हैं Tabular method. Tabular method में दोस्तों फिक्सर टेबुलर फॉर्म यानी सारणी में बनाया जाता है, एक टेबल जैसे बनाया जाता है। जैसे कि इसमें सभी सूत्र वही होते हैं, बट एक सूत्र बस अलग होता है। जैसे कि इसमें रो या कॉलम होते हैं, तो रो और कॉलम ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, जब विषम संख्या हो यानी ऑड नंबर हो तो रो या कॉलम ज्ञात करने का सूत्र होता है एन प्लस टू, और सम संख्या हो इवन नंबर हो तो सूत्र होता है एन प्लस वन, और अन्य सभी नियम पहले जैसा। तो यानी मान लीजिए दोस्तों सात टीमें हैं, सात टीमों का फिक्सर बनाना है टेबुलर विधि से, तो आप सबसे पहले क्या निकालेंगे, रो एंड कॉलम। तो सात टीमें हैं तो विषम संख्या है, तो विषम संख्या के लिए रो और कॉलम निकालने का सूत्र क्या होता है, एन प्लस टू, यानी कि सात प्लस दो बराबर नौ, यानी रो नौ रो एंड कॉलम होंगे। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है इसी तरह से इसको रखा जाता है दोस्तों कॉलम में। जैसे कि आप रो कॉलम के बीच विकर्ण खींचा जाता है, सबसे ऊपर की कतार में टीमों के नाम आ, लास्ट रो में बाई लिखा जाता है, फिर फर्स्ट कॉलम में स्तंभ में टीमों के नाम लास्ट में बाई रखा जाता है। जैसे कि रो और कॉलम में दोस्तों क्या अंतर है, जैसा कि आप देखते हैं कि जो कॉलम होता है वो वर्टिकल होता है। कॉलम कैसा होता है, वर्टिकल होता है, यानी खड़ी लाइन होती है, और जो रो होता है वो हॉरिजॉन्टल होता है, ठीक है, यानी पड़ी लाइन होती है। यही अंतर होता है रो कॉलम में। जो खड़ी खड़ी लाइन है वो आपका कॉलम है, जो समतल लाइन है हॉरिजॉन्टल है वो आपका रो है। तो इसी में टीमों को रख करके किया जाता है। तो मान लीजिए दोस्तों यदि छह टीमें होता तो फिक्सर कैसे बनाते, छह टीमों के लिए रो या कॉलम कितना होता, तो जब सम संख्या है तो रो और कॉलम ज्ञात करने का सूत्र होता है N plus one upon N plus one, यानी कि छः प्लस वन यानी सात रो एंड कॉलम होता जब छह टीमें होती। सात टीमें हैं तो नौ रो एंड कॉलम है, ठीक। अब बात करते हैं तीसरे मेथड Staircase method, जिसे सीढ़ीदार भी कहते हैं, Staircase method. इसमें क्या होता है दोस्तों कि मैचों की संख्या कम होती जाती है, हर राउंड में एक टीम घटती जाती है, सीढ़ी नुमा होती चली जाती है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। एक टीम पहले राउंड में अन्य सभी टीमों से खेलती है, फिर वह टीम दूसरे राउंड में एक भी मैच नहीं खेलती है। इसमें दोस्तों सूत्र सभी वही प्रयोग होंगे, राउंड की संख्या बाई निकालने का सब कुछ वही होगा। फिर लीग टूर्नामेंट मान लीजिए दोस्तों सात टीमों के लिए लीग टूर्नामेंट Staircase विधि से आपको फिर से बनाना है, तो टीमों की संख्या पहले ज्ञात करेंगे, मैचों की संख्या ज्ञात करेंगे। तो मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र वही होगा, N N minus one upon two, यानी सात सात माइनस वन अपान टू, सात में से एक घटा देंगे छः बचेगा, यानी सात गुणे छः अपान टू, तो सात छः बयालीस अपान टू, इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस मैचों की संख्या होगी जब सात टीमें भाग ले रही हैं तो राउंड सेम होगा, यानी कि विषम संख्या है तो विषम संख्या के लिए राउंड ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? एन, यानी जितनी टीमें हैं उतने ही राउंड होंगी। जब विषम संख्या होता तो क्या होता? एन माइनस वन, यानी कि एक कम राउंड होता। तो दोस्तों इसके फिक्सर बनाने के लिए क्या किया जाता है कि जितनी टीमें दी गई हैं उसमें से एक कम बार लिखते हैं। मान लीजिए सात टीमें हैं तो एक को जितनी टीमें दी गई हैं उसमें से एक जो है एक कम बार एक लिखते हैं। जैसे सात टीमें दी गई हैं तो छह बार हम एक लिखेंगे। उसके बाद सभी से टूर्नामेंट कराया जाता है। जैसे मान लीजिए इसमें जो एक राउंड में मैच खेलती है और फिर वह टीम दूसरे राउंड में एक भी मैच नहीं खेलती है, एक मान लीजिए सभी से खेले, दो तीन चार पाँच छः सात से खेली और दूसरे राउंड में वो एक नहीं खेलेगी, वो बाहर हो जाएगी। फिर दूसरे राउंड में दो खेलेगा, जितने भी टीमें बची हैं एक तो बाहर हो गया है तो दो खेलेगा तीन चार पाँच छः सात से, फिर अगले राउंड में दो बाहर हो जाएगा, फिर तीन खेलेगा चार पाँच छः सात से, फिर तीन बाहर हो जाएगा अगले राउंड में, चार खेलेगा पाँच छः सात से, फिर अगले राउंड में चार बाहर हो जाएगा, पाँच खेलेगा छः सात से, फिर अगले राउंड में पाँच बाहर हो जाएगा, छः खेलेगा सात से। इसी तरह चलता है, इसी तरह सम संख्या में भी होता है। अब दोस्तों बात करेंगे लीग टूर्नामेंट में अंक देने की विधि। टीमों की रैंकिंग कैसे होती है लीग टूर्नामेंट में? टीमों के द्वारा खेले गए मैचों के आधार पर अंकों की गणना की जाती है। इसमें तीन विधि का प्रयोग किया जाता है अंक देने की, British system, Canadian method and American method. British system में क्या होता है कि ये इसमें टीमों को अंक देने के लिए कनेडियन विधि अपनाई जाती है, बट अंतर इतना है कि इसमें कुल प्राप्त अंकों का प्रतिशत निकाला जाता है। क्या ध्यान रखना है आपको, ब्रिटिश सिस्टम में कुल प्राप्त अंकों का प्रतिशत निकाला जाता है, इसलिए इसका सूत्र होता है कुल प्राप्त अंक अपान कुल अंक गुणे सौ, यानी कुल प्राप्त अंक अपान कुल अंक का मतलब कि खेले गए मैचों की पूर्ण अंक, जितना भी मैच खेला गया है उसके पूर्ण अंक, यानी कुल प्राप्त अंक अपान कुल अंक गुणे सौ, यानी कि इसमें कुल प्राप्त अंकों का प्रतिशत निकाला जाता है किसमें, ब्रिटिश सिस्टम में। कनेडियन सिस्टम में क्या होता है, Canadian method में कि इस पद्धति में टीमों को जीतने वाले टीम को दो अंक, मैच टाई होने पर दो एक अंक, यानी जीतने वाले टीम को दो अंक, मैच टाई होने पर एक अंक, हारने पर जीरो अंक प्रदान किया जाता है। मान लीजिए दोस्तों अंकों की गणना उपयुक्त पद्धति के आधार पर करने पर दो टीमों के अंक बराबर या टाई होते हैं तो क्या निर्णय होगा? तो निर्णय दोनों टीमों में से किस टीम ने अधिक मैच जीते हैं।
अगर फिर भी टाई हो तो निर्णय कौन सी टीम कम मैच हारी है। अगर फिर दोनों स्थितियों के बाद भी टाई हो तो निर्णय दोनों टीमों में से किस टीम ने ज़्यादा स्कोर किया था। इसमें कुल स्कोर को खेले गए मैचों की संख्या से भाग दिया जाता है। फिर कुल स्कोर फिर भी टाई हो तो विरोधी टीम ने कुल टीमों पर कितना स्कोर किया है उसका औसत निकाला जा, जाएगा। अगर फिर भी टाई रहता है तो फैसला टॉस के आधार पर किया जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए पांच मैच प्रत्येक टीम खेलेगी। मान लीजिए ए टीम का नाम है, वो पांच मैच खेलती है, उस पांच मैच में से दो मैच वो जीत जाती है, एक मैच वो ड्रा हो जाता है और दो मैच वो हार जाती है, तो कितने अंक मिलेंगे? मान लीजिए दो मैच जीती है तो दो जीतने वाले टीम को दो अंक प्रदान किया जाता है, तो दो मैच जीती है तो दो दूना चार हो जाएगा, प्लस एक ड्रॉ हुआ है तो ड्रॉ होने वाले को एक अंक दिया जाता है, प्लस लॉस दो हुआ है, लॉस वाले को जीरो अंक दिया जाता है, तो चार प्लस एक प्लस जीरो बराबर पाँच अंक, कुल पाँच अंक दिए जाएंगे। इस प्रकार से स्कोरिंग किया जाता है। एंड तीसरा मेथड है American method, यानी कि टीम को American method में टीम को जीतने, हारने और टाई होने पर कोई अंक नहीं दिया जाता। इसके सूत्र है जीते गए मैचों की संख्या अपान कुल खेले गए मैचों की संख्या। दोस्तों आपको ध्यान ये रखना है कि Canadian method में तो आप जाएंगे जीतने वाले को दो, टाई को एक, हारने पर जीरो अंक देते हैं। ब्रिटिश सिस्टम में तो आप जानेंगे कुल प्राप्त अंकों का प्रतिशत निकाला जाता है, लेकिन American method में प्रतिशत से अंकों से कोई मतलब नहीं है, इसमें जीते गए मैचों की संख्या से मतलब है। ये मतलब आपको याद करने का एक आसान तरीका है कि जीतने में मतलब संख्या शब्द का प्रयोग होगा, तो जीते गए मैचों की संख्या अपान कुल खेले गए मैचों की संख्या, ये आपका सूत्र होता है। तो आपको सूत्र भी याद करना है। और जैसे कि इसमें कौन कौन से दोस्तों क्वेश्चन बन सकते हैं, इसमें यही क्वेश्चन बन सकते हैं कि लीग टूर्नामेंट को और क्या कहा जाता है, तो लीग टूर्नामेंट को और क्या कहा जाता है, इसको राउंड रॉबिन टूर्नामेंट कहा जाता है। और बर्गर सिस्टम किस टूर्नामेंट को कहा जाता है, तो लीग टूर्नामेंट को कहा जाता है। बर्गर सिस्टम की खोज किसने की थी, जानी बर्गर ने की, ये सर्बिया के शतरंज खिलाड़ी थे। और एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि लीग टूर्नामेंट कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का, सिंगल लीग, डबल लीग। मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र, राउंड की संख्या, बाई की संख्या सिंगल लीग डबल लीग में मैचों की संख्या, एक क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। एंड एक क्वेश्चन बन सकता है कि लीग टूर्नामेंट में फिक्सर बनाने की कितनी विधियां हैं, तो साइकिल, टेबुलर, स्टेयर तीन विधियां हैं। और एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि लीग में अंक देने की कितनी विधियां हैं, तो तीन विधियां हैं, ब्रिटिश, कनेडियन एंड सिस्टम। इस प्रकार के भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि ब्रिटिश सिस्टम का सूत्र क्या होता है, कनेडियन सिस्टम में जीतने वाले टीम को कितना अंक प्रदान किया जाता है, अमेरिकन सिस्टम में ज्ञात करने का अंक देने की कितनी आ, क्या सूत्र होता है। इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों पूछ सकता है। तो दोस्तों ये था आपका league tournament, round robin tournament के बारे में वे सभी टॉपिक्स जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत अच्छा समझ में आया होगा। एंड दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों अपने ग्रुपों में भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। एंड दोस्तों नेक्स्ट पार्ट यानी कि फोर्थ पार्ट में कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट, उसके फिर पार्ट में आपके चैलेंज टूर्नामेंट होंगे। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स बचे हैं उन सबको मैं स्टेप बाय स्टेप लाती रहूँगी। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।